भिलाई में बकरा और शराब पार्टी के दौरान पुलिसकर्मियों में जमकर मारपीट हुई। विवाद इतना बढ़ गया कि भिलाई नगर थाने में पोस्टेड ASI गुप्तेश्वर यादव के ऊपर जानलेवा हमला किया गया। गुप्तेश्वर को बचाने में आरक्षक अनिल गुप्ता भी घायल हो गए। दोनों को सेक्टर नाइन हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां उनकी हालत सामान्य बताई जा रही है। इधर एसपी दुर्ग ने आरोपी हेड कांस्टेबल यशवंत ठाकुर को सस्पेंड कर दिया है। जानकारी के मुताबिक भिलाई नगर थाने में प्रमोशन पाकर हवलदार बने दो सिपाहियों ने अपने सभी सहकर्मियों को बकरा और शराब की पार्टी दी थी। जिस व्हाट्सएप ग्रुप में पार्टी का निमंत्रण डाला गया, उसमें नगपुरा चौकी में पदस्थ यशवंत ठाकुर भी था। पार्टी जयंती स्टेडियम के पास स्थित जंगलनुमा स्थान में दी गई थी। वहीं पर बकरा बना और जाम छलकाई गई। पार्टी का मैसेज देखकर यशवंत ठाकुर भी वहां पहुंच गया था। सभी ने साथ बैठकर शराब पी। इसी दौरान किसी बात को लेकर यशवंत ठाकुर और भिलाई नगर थाने में पेट्रोलिंग पार्टी में पदस्थ हवलदार प्रेम सिंह के बीच झगड़ा हो गया। दोनों के बीच धक्का मुक्की होता देख ASI गुप्तेश्वर यादव वहां आ गए और दोनों के बीच समझौता कराया। इसके बाद गुप्तेश्वर के कहने पर प्रेम सिंह ने यशवंत से माफी भी मांग ली, लेकिन यशवंत का गुस्सा शांत नहीं हुआ। उसने अपने बेटों शिवम ठाकुर और विनीत ठाकुर को फोन कर दिया और देखते ही देखते पुलिस लाइन से एक स्कॉर्पियो और एक बुलेट में आठ से दस लड़के आ गए। यशवंत के दोनों बेटों और उनके साथियों ने गुप्तेश्वर यादव पर जानलेवा हमला बोल दिया। गुप्तेश्वर यादव का कहना है कि उन लोगों ने उन्हें चाचा चाचा बोलकर हॉकी स्टिक और रॉड से बुरी तरह मारा। इससे गुप्तेश्वर यादव को बचाने अनिल गुप्ता और अन्य सिपाही आ गए। बड़ी मुश्किल से लोगों ने गुप्तेश्वर यादव को बचाया और फिर भिलाई नगर थाने पहुंचे। वहीं दुर्ग एसपी शलभ सिन्हा ने इस मामले में अपराध दर्ज कर कार्रवाई के निर्देश दिए हैं।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।